Hello friends, मैं हूं Archana, welcome to my channel Foodship. आज मैं बना रही हूं sabudana vada. जी हाँ, देखने में ये जितना अच्छा लग रहा है ना, सच मानिए खाने में भी ये बेहद लाजवाब है। एकदम क्रिस्पी और करारे ये साबूदाना के वड़े ना, जब आप वीडियो देखेंगे ना आपको पता चल जाएगा कि इसे बनाना कितना आसान है। तो आइए बनाते हैं इसे। तो इस व्रत में इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करें। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए 2 cup साबूदाने को ना पहले तो 2 से 3 बार पानी से अच्छे से धो लें। उसके बाद 2 cup पानी के साथ करीब 4 से 5 घंटे के लिए इसे भिगो कर रख दें। इतनी देर भिगो कर रखने से क्या है ना, ये जो साबूदाना है अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है। जब आप उसे दबा कर देखेंगे ना, एकदम वो सॉफ्ट हो चुका होगा। अब करना क्या है, एक ग्राइंडर लें और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ये साबूदाना डालें और इसको थोड़ा दरदरा ग्राइंड कर लें। बहुत ज़्यादा इसको पेस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, हल्का दरदरा कर लें। और कुछ साबूदाना मैंने ऐसे ही खड़ा छोड़ दिया है। चलिए अब इसे एक साइड रख देते हैं और इसमें डालने के लिए मैंने ये 2 आलू ले लिया है। ये कच्चा आलू है, इसको छील कर पहले आप पानी से अच्छे से धो लें। उसके बाद ठंडा पानी लें एक बोल में और इस तरीके से इसे कद्दूकस कर लें। देखिए इस तरीके से आलू डालने से क्या है ना, ये और ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। तो बस दोनों आलू को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब इसे 2 से 3 बार ना पानी से आप अच्छे से साफ कर लें, इस तरीके से मसलते हुए। देखिए मैंने इसको पानी से अच्छे से साफ कर लिया है। अब इसे हाथ से निचोड़ कर ना इस साबूदाने वाले बोल में डाल देंगे। देखिए इस रेसिपी में जितने भी Ingredients मैंने यूज किए हैं ना, वो सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो बस ये सारा जो आलू का लच्छा है ना, मैंने निचोड़ कर इसमें डाल दिया है। अब इसमें बारीक किया हुआ धनिया पत्ती डाल दें और इसी के साथ हरी मिर्च डालेंगे। मैंने इसमें 2 से 3 हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ा हरी मिर्च की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं या आप इसे पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। मतलब कि अदरक और हरी मिर्च का आप इसमें पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें चावल का आटा 2 चम्मच और सिंघाड़े का आटा 2 से 3 चम्मच। देखिए मैं यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगी, इसमें आप या तो सिंघाड़े का आटा या फिर सिर्फ चावल का आटा ही इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ये दोनों है तो मैंने दोनों ही थोड़ा-थोड़ा डाल दिया है। बस ध्यान ये रखना है कि जो चावल का आटा है ना, वो 2 चम्मच से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसा कि मैंने बताया, सिर्फ एक आटे का इस्तेमाल करके भी ये रेसिपी आप बना सकते हैं। अब इसमें Sendha namak डाल दें। व्रत में क्या है, हम लोग Sendha namak का इस्तेमाल करते हैं, तो इसलिए इसमें मैं Sendha namak डाल रही हूँ।
नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। और एक चीज़ का आप ध्यान रखें, अगर आपको तुरंत ही फ्राई करना है तो ही इसमें आप नमक डालें, नहीं तो अगर मिक्सचर बना के रखना है तो नमक का इस्तेमाल आप फ्राई करते समय डालें। चलिए अब इसके लिए चटनी तैयार कर लेते हैं। तो सिंपल सी चटनी है ये व्रत वाली, बस धनिया, हरी मिर्च, अदरक, Sendha namak और थोड़ा सा नींबू का रस, इसी के साथ ये चटनी हम तैयार करेंगे। बेहद सिंपल है, व्रत में जितना कम चीज़ों का इस्तेमाल किया जाए ना उतना ही अच्छा रहता है। तो देखिए ये चटनी मैंने तैयार कर ली है। अब इसे एक बोल में निकाल लें। अब इसमें आधा नींबू का रस डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए ये हमारा लाजवाब चटनी बनकर तैयार हो चुका है। चलिए अब इसे एक साइड रख देते हैं। अब ये बड़ा बनाते हैं। हाथ पर ना हल्का सा पानी लगा लें और उसके बाद थोड़ा सा मिक्सचर ये हाथ पर लें। इस तरीके से आप लोई जैसा बनाएं और बस बीच में उंगली की सहायता से इस तरीके से होल कर लें। आप चाहें तो छोटे-छोटे पकोड़े भी तैयार कर सकते हैं अगर आपको इस तरीके से नहीं बनाना है तो। पानी लगाने से क्या है ना, ये हाथ से अच्छे से निकल जाएगा। तो चलिए अब इसे गर्मा-गर्म तेल में फ्राई कर लेते हैं। तो इसे फ्राई करने के लिए ना मैंने तेल पहले से ही गर्म कर लिया है, चेक भी कर लिया है, तेल अच्छा गर्म है। गैस का फ्लेम जो है ना वो मीडियम पर करें अभी और बस इस तरीके से आप वड़े बनाते जाएं और तेल में डालते जाएं। मैं एक बार और दिखा देती हूँ इसे किस तरीके से बनाना है। हाथ पर हल्का हल्का पानी लगाकर इसको आप इस तरीके से बनाएं जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। बस इसको हम फ्राई करेंगे मीडियम से हाई फ्लेम पर, बहुत देर तक भी नहीं करना है। जब इसका रंग हल्का चेंज हो जाए ना तब तक इसे हमने फ्राई करना है। बस 3-4 मिनट छोड़ने के बाद ना इसको हम पलट लेंगे और बस इसी तरीके से पलटते हुए ना इसे अच्छे से फ्राई कर लें। देखिए जब इस तरीके से दिखने लगे ना, इसका मतलब है कि ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो चलिए अब इसे बाहर निकाल लेते हैं। आप सच मानिए ये खाने में आपको इतना अच्छा, इतना क्रिस्पी लगेगा ना कि आपका हाथ नहीं रुकेगा इसे खाने से। तो बस अब इसे गर्मा-गर्म ना हरी चटनी के साथ आप सर्व करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा ये खाने में। और इसी तरीके से सारे वड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। तो उम्मीद करती हूँ इस बार व्रत में ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करेंगे। अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए अच्छा लग रहा है ना, तो चलिए मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, आप भी इसे फटाफट से बनाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.